Hello everyone, Swagat kuru chhi Sugam Akademiku. So in this class we are going to discuss about Marcellan Demand and Hickshian Demand. The difference between Marcellan Demand and Hickshian Demand. तो Marcellan Demand होची जो काडिनाल उटिलिटी अनलाइसिस रे से जो थियोरी देएथिले से तरे से Marcellan Demand derive कर्छांती. से इंदि हिक्स काण कर्थिले से Indifference काप अनलाइसिस रे से तांकर Demand function भाहर कर्छांती. सो Marcellan Demand हो Hickshian Demand भी तरे काण difference रही ची आमें देखिवा. तो Marcell काण कर्थिले से क्यों बला जेते बले प्राइस चैंज हुए प्राइस जेते बले अधिका हुए दिमांड कमी जाए प्राइस कमी ले दिमांड बढ़ी जाए एज इंसा को कई तिले. हिक्स काण करे से जो डिमांड जो चैंज हो ची that is because of two reason. बिकास फिनकम इफेक्ट और सब्टिटिशन इफेक्ट जो प्राइस चैंज हेले दिमांड बढ़ू ची तर दीटा जिन्सा पाए बढ़ू ची इन मार्सलेन डिमांड बोध इनकम इफेक्ट अन साउब्टिटॉटॉटूटूटॉटूडूटूटूबूअट może और काउना से डि达ंचिय नाते लिए वाले सब्टिट्यूट गूर्ष कित्रSON चकी युथा मोहंगा भ्र्च ये विसीतिषिईनल क्म ज来लाम है युशक शर्ष इंक व्यू exist टीममनम्ड ऒॉ chu उग्लिपलेंट कोंतो ही। मार्सलें डिमांड कोष्यानल दिमांद को first टो जिन्साम है चित्रा माध्य हमरे देखिवा तो हिक्सेहाट्टां मार्स्लेंड डिमाण्ड भी तरे तो इनिशेल क्याओं यह वह क्लिभर्यम तो जिते विले प्राइस कमी जैंचि बॉजह ल्याइन रोटेट कला बी पॉइन्टा क्लिभ man बढ़िला उकके जीते बलेц प्राइस कमी जाया selे थे फान ना थे था भाम, x1, this is x2 and x3, तो x1 रू जो x2 को आशिला, x1 आगो demand थिला, x2 को जो आशिला, so a point रू b point को आशिला, तार demand बढ़िला, demand थारो बढ़िकला, तो x1 रू से x2 को आशिला, तो इटा होचे marsal and demand, a point रू जो b point को आशिला, it is because of marsal and demand, तो x2 काण कले, से काण कले, income effect को काटी के, केबल और substitution effect को से देखी ले, तो केबल और substitution effect को जो देखी बा, आगुरा मैं देखी जन्दी एजिन्स, जो माने देखी नाँदी price effect, income effect और substitution effect और वीडियो समाना जाएके, देखी देवे, तो एठी काण हुए budget line टा, downward rotate करे, downward shift करे, compensate जिते बले करा हुए, income कटा हुए ताटू, कटला पुरे से, C point को से आशोची, A point रे consume ना करेगी से, C point रे consume करजी, करणा price अभे अधिक हा जाएची, तो A point रूँ जो C point को आशेला, A point रूँ C point को, that is because of fiction, substitution effect, तो A रूँ C को जो उटाया शेला, सेटाला substitution effect, तो A point और C point को जो जोड़ी दभा, आमें पाईबा, fiction demand, और A point और B point को जो जोड़ी दभा, आमें पाईबा, Marcellan demand, तो Marcellan demand रे price effect रे income effect रूँ सब्सेशन इफेक्ट दीटा जिनसा मिसी की रोईची, A रू C, C रू B, एक दीटा जिनसा मिसी ले होची, A to B, तो A to B होची, आमार Marcellan demand, और A to C होची, और A to B जोची, A point और B point को जोची, सेतरे, income effect रूँ सब्सेशन इफेक्ट दीटा जिनसा मिसी की रोची, किन दो जिते बोले, आमें A रू C को जाँची, के बोला, substitution effect को कुशेडर कराऊची, होचीन डिमान्स अपीड पर, होचीन दीमानल कना कैन गलीम मुर्सालय भंड पर चीडूर होची तृंकेर थाठरू also a होचीन जिते इंकूम थेवर्गोंक्राइड, क्य Кये रूरचीन डिमानल क्र बोला बोला, क्याचीन दीमाइड characteristic critique the income effect and substitution effect of price change are included but in case of hickshen demand only the substitution effect of price change is considered okay so it is hickshen demand curve is steeper than the marcellin demand curve so this is the basic difference between marcellin demand and hickshen demand so i hope this might this video might be helpful for you if the video is helpful feel like share and subscribe have a good day thank you